तो भी इंसान संगर्ष करना जानता है, वो अपनी बुरी से बुरी किस्मत को भी बदल कर रख देता है, फिर चाहे उसकी परिस्तितिया कैसे भी हो, जो मिल रहा है, तुम्हें, वही तुम्हारे लिए बेतर है, ये तुम नहीं जानते, पर देने वाला बखुभी जानता है, कभी गिर जाओ, तो खुद ही उठ जाना, क्योंकि लोग सिर्फ गिरे हुए पैसे उठाते हैं, इंसान नहीं, गीता में लिखा है, जब इंसान की जरुरत बदल जाती है, तब इंसान के बात करने का तरीका भी बदल जाता है, मुझे इसलिए जीतना है, क्योंकि सब चाते हैं, कि मैं हार जाओ, सबर करो, कोई नदर अंदज कर रहा है, करने तो, देख कर अंदेखा कर रहा है, करने तो, बस याद रखना, कि वक्त सब का आता है, जिन्दिगी में इतनी काबिल बन जाओ, कि अपनी बाराद में किसी और की कार किराई पर ना ले जाना पड़े, शांत रखो, क्योंकि धूप कितनी भी तेज हो, समंदर को सुखा नहीं सकती, किसी भी क्लास में नहीं पढ़ाया जाता है, कि कैसे बोलना चाहिए, लेकिन जीस प्रकार के आप बोलते हैं, वो तैय कर देता है, कि आप किस क्लास के हैं, बड़ी जीत, बड़ा सोर होगा, त अगर अकेला पन है, तो उसे एक वर्दान समझो, क्योंकि परमात्मा ने तुमें खुद में सुधार लाने का थोड़ा अधिक समय दिया है, सिर्फ एक इंसान ही आपको आगे लेकर जाएगा, और वो है आप खुद, अगर कोई आपनी कीमत ना समझे, तो निराश मत होना, क्योंकि कवाल के वैपारी को हीरे की प्रभपरक नहीं होती है, पुद को स्पेसल समझो, क्योंकि भगवान कुछ भी फालतू नहीं बनाता है, हार के भी देख लिया, फिर किस बात का कम है, चल उठ और उस दुनिया को देख, और दिखा दे, तेरे अंदर कितना दम है, मोक अंदर को